मेरे खिलाफ और कोई आरोप नहीं। एक बात कह दी, भाई गुंडागर्दी, भाई मैं गुंडागर्दी क्या की करी है? मैंने किसी की बहू बेटी छेड़ी हो, मैंने किसी के जमीन पर कब्जा किया हो, मैंने किसी के साथ ज्यादती की हो, तो उन्होंने ये कह दिया कि गरीब, मैं जब पार्टी छोड़ दी ना लोकदल, बोला Green Brigade तो गुंडों का समूह है। माँ भाई थारा दादा ने बनाया था, मैंने तो क्यों बनाया कोई। जयप्रकाश की पत्नी का मैंने किडनी का ऑपरेशन किया। अरे भैया मेरे पत्नी का तो किडनी का ऑपरेशन ही नहीं। वो कहता था जयप्रकाश हमारे साथ ताश खेलता है, मैंने जीवन में ताश का नहीं पता। वो कहता था इंडिया इंडियन क्लब में, क्या क्लब था उसका नाम, बोला हमारे साथ दारू पीता था। मैं भैया मैं तो, मेरा तो डोप टेस्ट करा लो अगर कभी जिंदगी में नशा किया हो। चौधरी वीरेंद्र सिंह के खिलाफ लोगों ने मुझे जिताया। मुझे तो उस वक्त भी ये कहा गया, मेरे खिलाफ प्रचार किया गया, बोला यार ये तो सारे डाडी वाले छोरे रखे गुंडे हैं। अरे भाई डाडी रखना गुंडागर्दी गुंडाई है, तो फिर ये जो संत महात्मा महापुरुष, India Today का जो फ्रंट पेज था उसमें लिखा गया कि जयप्रकाश जैसे जवान इस प्रदेश में किस तरीके से प्रजातंत्र की बहाली के लिए लड़ रहे हैं। वो प्रजातंत्र की बहाली का सवाल था। अपने कहावत है हरियाणवी में, चोर वही होता जो पहाड़ पे था। अगर नौकरियां बिकती पकड़ी गई हैं तो बीजेपी के राज में पकड़ी गई हैं। एचपीएससी के दफ्तर में ज्वाइंट सेक्रेटरी एचसीएस जो उनके वहां ज्वाइंट सेक्रेटरी की पोस्ट पे थे, तीन करोड़ रुपए पकड़े गए।
अगर Haryana Politics की बात करें और JP नाम लें, अगर कोई ये कहे कि मैं इस नाम को नहीं जानता तो इसका मतलब है कि उसे हरियाणा की पॉलिटिक्स के बारे में कुछ नहीं पता। फिलहाल JP नाम की चर्चा कर रहा हूं, जयप्रकाश जो कई बार सांसद रहे हैं, विधायक रहे हैं, और सीधे-सीधे लफ्जों में बोलूं, हरियाणा की राजनीति में कोई ऐसा विवाद नहीं होगा जहां JP का नाम नहीं आता हो, चाहे चौटाला टाइम हो, देवीलाल टाइम हो, BHUPINDER HOODA टाइम हो, एक लंबे अरसे से, शायद हम भी छोटे-छोटे होंगे तब से जयप्रकाश का नाम हरियाणा की राजनीति में सुनते आ रहे हैं। जयप्रकाश जी, आज जो हरियाणा की राजनीति है, आपका नाम जब हम छोटे-छोटे होते थे तो कहते थे कि एक Green Brigade बन रही है, जयप्रकाश बना रहा है, बहुत पुराने लंबे अरसे से आपका नाम हरियाणा की राजनीति में सुनते आ रहे हैं। एक लंबा समय आपने देखा है, आज की और उस पुराने टाइम की राजनीति की बात करें तो क्या आपको याद आता है? क्या लोगों के सलूक बदले हैं? राजनीतिक जो एक कटसी होती थी, जो मिलने का वो होता था, नए नए पैंतरेबाजी राजनीति में आ रही है, तो उस समय को आज के साथ आप कैसे तुलना करते हैं?
देखिए, आज से पैंतीस छत्तीस साल पहले की जो राजनीति थी वो व्यक्तिगत शत्रुता नहीं थी, उसमें व्यक्तिगत कटुता नहीं थी। चाहे पार्लियामेंट में हम गए, चाहे असेंबली में थे, आते थे, बहस करते थे, चर्चा करते थे, चाहे वो पक्ष का होता विपक्ष का होता, जैसे ही हाउस से बाहर निकलते थे तो फिर शत्रुता खत्म हो जाती थी। इशू बेस्ड पॉलिटिक्स वो खत्म हो चुकी है। मूल्यों पर आधारित राजनीति की जो चर्चा की गई इस देश में, आज वो राजनीति के मूल्य खत्म हो चुके हैं। क्योंकि जिस तरीके से व्यक्ति पार्टियों का नहीं, आजकल व्यक्तियों का व्यक्तित्व आगे बढ़ाने के लिए जो प्रयास किए जा रहे हैं उससे डेमोक्रेसी में बहुत बड़ा गिरावट आएगी, बहुत बड़ी गिरावट आएगी।
अभी हम बात कर रहे थे कि जयप्रकाश जी थोड़ा चलते हैं, गर्मी सर्दी बहुत है, थोड़ा सा गर्माहट भी आएगी, चलते रहेंगे, धूप भी लगेगी आपको। कि जयप्रकाश की अगर JP की बात करते हैं तो एक ऐसे नेता का चेहरा जहन में आता है जो दबंग है, जो जिससे कोई गलत सवाल भी पूछो तो वो सही जवाब घुमा फिरा के देगा, लेकिन उन लोगों में से नहीं, नहीं मैं बात नहीं करूंगा, भाग जाऊंगा। मेरे को याद है एक गुड़गांव का बहुत पुराने बात है, शायद आपको याद होगी, एक स्कैम हुआ था हेल्थ का, एक डॉक्टर का नाम आया था, जयप्रकाश को ढूंढते थे JP कहाँ मिलेगा, हमारे ऊपर दबाव था, ढूंढो JP को पकड़ो, इस सांसद का नाम आया उस रैकेट में, हेल्थ वाले में, याद है आपको? कुछ याद आया?
याद याद है, याद है।
लेकिन जयप्रकाश कभी भागा नहीं, हमेशा खड़ा रहा, जवाब दिया इस बात का।
देखिए, ये मैंने उस बात का पता था, सच्चाई को कोई छुपा नहीं सकता, ना सच्चाई को कोई दबा सकता, ना सच्चे आदमी को रोक सकता। वो जो केस था वो मेरा केवल वो JP, जो JP था जिसकी घरवाली की किडनी का ऑपरेशन हुआ था, वो जयप्रकाश दलाल था। लेकिन मेरे राजनीतिक विरोधी मित्रों ने, वैसे तो मेरे मित्र थे, राजनीतिक तौर से विरोधी थे, उन्होंने प्लान स्कीम से ड्रामा करके JP नाम उसका थाने में करवा दिया। तो जब मैंने कहा कि भाई सीबीआई से जांच कराओ, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा, क्योंकि उसने तीन बात कही कि जयप्रकाश की पत्नी का मैंने किडनी का ऑपरेशन किया। अरे भैया मेरे पत्नी का तो किडनी का ऑपरेशन ही नहीं। वो कहता था जयप्रकाश हमारे साथ ताश खेलता है, मैंने जीवन में ताश का नहीं पता। वो कहता था इंडिया इंडियन क्लब में, क्या क्लब था उसका नाम, बोला हमारे साथ दारू पीता था। मैं भैया मैं तो, मेरा तो डोप टेस्ट करा लो अगर कभी जिंदगी में नशा किया हो। तो पिक्चर जनता के सामने आई। तो जब पिक्चर जनता के सामने आई तो जयप्रकाश की जीत हुई। उन लोगों ने मुंह की खानी पड़ी जो मेरे खिलाफ, वो हमारी पार्टी में थे। आज वो अलग पार्टी में, अलग बात है, वो हमारी पार्टी में थे, मेरा ही मित्र था एक आध। तो उन्होंने मेरी लोकप्रियता से वो खुश नहीं थे, परेशान थे, तो ये ड्रामा किया। लेकिन मैंने कहा कि मैं इसका जम करके विरोध करूंगा और मैं गलत हूं। तो मैंने तो यहां तक कह दिया था, आपको याद होगा कि अगर जयप्रकाश या मेरा परिवार इस तरह के घिनौने काम में आएगा तो मैं सार्वजनिक जीवन ही त्याग दूंगा, नहीं जीवन ही त्याग दूंगा।
अच्छा जयप्रकाश जी, Green Brigade के बारे में जब भी चर्चा चलती है आपका नाम याद आ जाता है। वो दरअसल थी क्या Green Brigade, कैसे वो क्या भर्ती शुरू करी थी, क्या था मामला?
<laughs> देखिए, कुछ नहीं थी भर्ती। मैं युवा जनता दल का प्रेसिडेंट था हरियाणा का, और विश्वनाथ प्रताप सिंह ने चुनाव लड़ा था बाई इलेक्शन, आपको याद होगा, मिड टर्म पोल था, और उन बोफोर्स के मामले को लेकर के इस्तीफा दिया था। उन्होंने एक ऐलान किया था कि मैं गाड़ी में, कार मोटर में चुनाव नहीं लड़ूंगा, मोटरसाइकिल पे चुनाव लड़ूंगा। तो उस वक्त मैं मेरे दो ढाई सौ साथियों के साथ लेकर के मोटरसाइकिल लेकर के इलाहाबाद में गए थे। हमने चुनाव में काम किया था, लेकिन जब चुनाव में जयप्रकाश की उसके साथियों की लोकप्रियता बढ़ गई और जो बड़े घरानों में पैदा हुए चंद लोग
वो डरने लग गए कि जयप्रकाश ढाई सौ बाइक लेकर आ रहा है, एक बाइक पर दो आदमी होंगे तो पाँच सौ तो ये होंगे।
<laughs> वो परेशान थे। यानी कि उसमें दो पहलू हैं। एक बात तो ये देखिए कि जयप्रकाश के पिताजी एक सिंपल खेती करने वाले किसान थे और उस जमाने में India Today का जो फ्रंट पेज था उसमें लिखा गया कि जयप्रकाश जैसे जवान इस प्रदेश में किस तरीके से प्रजातंत्र की बहाली के लिए लड़ रहे हैं। वो प्रजातंत्र की बहाली का सवाल था। तरह तरह के आरोप मेरे खिलाफ भी लगे, मेरे पक्ष में भी रहे। तो एक टाइम ऐसा भी आया जो आजकल बेचारे जगह जगह घूमते फिर रहे हैं, बड़े परेशान हैं वो परिवार। तो उन्होंने ये कह दिया कि गरीब, मैं जब पार्टी छोड़ दी ना लोकदल, बोला Green Brigade तो गुंडों का समूह है, माँ बस थारा दादा ने बनाया था, मैंने तो क्यों बनाया कोई नहीं। तो ये Green Brigade को गलत नहीं थी, मैं आज भी कह रहा हूँ। लेकिन जब मैंने उसको छोड़ दिया 91 में, तो उसके बाद वो ऐसे लोगों के, ऐसे परिवारों के हाथ में चली गई, वो उन नौजवानों का दुरुपयोग करने लगे। तो ये था कारण। Green Brigade का संगठन था तो ये नौजवानों का संगठन कभी गलत, गलत नहीं होता।
मतलब जब भी प्रजातंत्र पर खतरा आएगा जयप्रकाश खड़ा मिलेगा।
मैं पक्का, मैं आज भी लड़ रहा हूं, मैं आज भी मौजूदा सिस्टम के खिलाफ इस बात पर लड़ रहा हूं कि आप देखिए, मैंने वो जमाना देखा है जब देश की पार्लियामेंट में 525 में कम से कम 400 आदमी धोती कुर्ते वाले थे, हाथ में अखबार बोझ करके लाते थे और पार्लियामेंट में ये समझो कि बजट सेशन तीन तीन महीने चलता था और बड़ी डिबेट होती थी। सोमनाथ चटर्जी का नाम लूं मैं, मधु दंडवते जी का नाम लूं मैं, मधु लिमये जी का नाम लूं, चंद्रशेखर जी का, स्वर्गीय चंद्रशेखर जी का नाम, मतलब कितने लोगों के। इवन राजीव जी जब विपक्ष के नेता थे, उनका अपना व्यक्तित्व, पहले तो हम उनको विपक्ष की भांति देखा, फिर सत्य उनको जब उनका सहयोग हमें मिला जिसकी वजह से मिनिस्टर बने, तो उनका जो व्यक्तित्व था, उनका जो आचरण था वो देखें। और आज का मौजूदा, यानी कि मैं तो सुनकर के हैरान रहा जब मैंने एक खबर सुनी कि लोकसभा और राज्यसभा से विपक्ष के सभी विधायकों को निलंबित कर दिया। एक मैं उदाहरण देना चाहता हूं। एक माननीय संसद सांसद ने सोमनाथ चटर्जी की तरफ ऐसे कागज फेंक दिए। ये पार्लियामेंट्री सिस्टम में बहुत बुरा है, आप आसन की तरफ इस तरह का आचरण हम अपनाएं। जब विपक्ष के लोगों ने, पक्ष के लोगों ने इतराज किया कि इनके खिलाफ एक्शन लो, तो सोमनाथ चटर्जी ने कहा कि नहीं, मैं इनसे अकेले में बैठ के बात करूंगा। बात करी, संतुष्ट हुए, उनको सस्पेंड नहीं किया। यानी कि अब तो मामला ये था, कुछ भी मामला नहीं था कि गृह मंत्री बयान दे, सुरक्षा में चूक क्यों हुई, यानी कि कहां प्रजातंत्र आज। आज जब सांसद पार्लियामेंट के अंदर जो कानून बनाने और बदलने के लिए बनती है, वो अपनी बात ही नहीं कह सकते कि, और ये तो जो है जिम्मेवारी है, वैसे तो स्पीकर साहब की जिम्मेवारी है कि वो बयान करवाए गृह मंत्री से, अगर गृह मंत्री बयान नहीं करता उसको बर्खास्त करें।
मान लो कोई गृह मंत्री, कोई मंत्री स्पीकर की बात नहीं माने तो उसको बर्खास्त करो भाई। विपक्ष के लोगों ने क्या कि बयान दे दो, सुरक्षा में चूक क्यों हुई, सारे विपक्ष के सांसद ही बर्खास्त कर दिए। तो फिर प्रजातंत्र कहाँ है? कौन कानून बना दिए? ड्राइवरी का जो कानून है, हीट एंड रन अंग्रेजी में बोल रहे हैं, मैं देसी भाषा बोल रहा हूँ, ड्राइवर वाला। मैं भी गाड़ी चलाता हूँ, आप भी गाड़ी चलाते हैं। पेशेवर जो ड्राइवर है हमारे भाई, वो भी गाड़ी चलाते हैं। एक्सीडेंट किसी से भी हो सकता है, यानी कि इस तरह का काम कानून जैसे जरा हमें ऐसा लग रहा है कि अगर कहीं दोबारा से फिर ये देश गुलामियत की तरफ तो नहीं जा रहा। तो विपक्ष की आवाज दबाना, प्रजातंत्र में सत्ता पक्ष ठीक है, वो बहुमत का लाभ उठाए, लेकिन विपक्ष की जिम्मेवारी और जिम्मेवारी को निभाने नहीं दे रहे। तो पहले नहीं था ये।
अच्छा, अब ये, अच्छा ये बताइए, अब थोड़े से चुनावी माहौल है, 2024 आ गया, HISAR से तैयारी कैसी है?
नहीं देखिए, ये तो पार्लियामेंट का चुनाव पार्लियामेंट पार्टी के लोग करते हैं, इसमें मेरी तैयारी से मेरे कहने से कुछ नहीं बनता, ये तो फैसला पार्टी करेगी। लेकिन मैं ये कह सकता हूँ, चाहे HISAR हो, चाहे सरसा हो, चाहे भिवानी हो, चाहे सोनीपत हो, मतलब 10 की 10 सीटों में कांग्रेस पार्टी, आपने हमारे नेताजी का बयान भी सुना होगा, भाई हम तो बोला इलेक्शन मोड में हैं, हम तैयार हैं, हम भागे नहीं गए मनोहर लाल जी की तरह इकट्ठे करा लो जी, अलग अलग करा लो जी, भाज रहे हैं। लेकिन हम कहते हैं पार्लियामेंट के चुनाव कराओ तब भी हम तैयार, असेंबली पार्लियामेंट इकट्ठे कराओ जब भी हम तैयार।
अच्छा ये बताओ, इन चुनाव में मुद्दा आप क्या लगता है, क्या मुद्दा रहेगा? वो कह रहे हैं कि हमने तो वो काम कर दिए जो आपसे कभी हुए नहीं, वो कहते हैं कि हमने तो खर्ची पर्ची जो आप कर, आपके ऊपर आरोप लगाते हैं कि पर्ची खर्ची सब बंद कर दिया, सब कुछ पोर्टल पर आ गया, किसी को कहीं काम जाने की जरूरत ही नहीं है, घर बैठे सब कुछ मिल रहा है।
क्या ये सही बात है, ये सही बात है। मैं मानता हूँ कि अपने कहावत है हरियाणवी में, चोर वही होता जो पहाड़ पे था। वह अगर नौकरियाँ बिकती पकड़ी गई हैं तो बीजेपी के राज में पकड़ी गई हैं। एचपीएससी के दफ्तर में ज्वाइंट सेक्रेटरी एचसीएस जो उनके वहां ज्वाइंट सेक्रेटरी की पोस्ट पे थे, 3 करोड़ रुपए पकड़े गए। वो मैं पूछना चाहता हूं मुख्यमंत्री जी, वो खर्ची है या कहीं खैरात है या फिर किसी ने उन इनाम दिया है? नंबर 2, एसएससी के चेयरमैन की कन्वर्सेशन जिसने इंस्पेक्टर के लिए 30 लाख रुपए जिससे मांगे वो पकड़ी गई। कर्मचारी तो अंदर कर दिए एसएससी के, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के, लेकिन चेयरमैन को बर्खास्त नहीं किया, चेयरमैन को अंदर नहीं किया, एचपीएससी के चेयरमैन को गिरफ्तार नहीं किया, उसको अंदर नहीं किया, उस कर्मचारी को अंदर कर दिया। आप ये बताइए ज्वाइंट सेक्रेटरी की क्या हैसियत है? जब तक एच एचपीएससी का चेयरमैन उसके मेंबर का मिली भगत नहीं होगी तो कैसे करेंगे? तो यानी कि यार भ्रष्टाचार चरम सीमा पर है। आज मैं बताऊं आपने, आप जा करके देखो किसी तहसील में तो लोग नहीं गए, बोले एक टोकन ले आऊं बड़ा पीछे दे के, और जो टाइम निकल गया तड़कन फिर पीछे देने पड़ेंगे। बिना पैसे रजिस्ट्री नहीं हो रही, बिना पैसे कोई काम नहीं हो रहा, बहुत बुरी हालत है यार। आज तो ये खर्ची पर्ची हुड्डा साहब के टाइम में नौकरियां लगती थी, लाखों लाख नौकरी लगी, कोई ये तो कह दो दस पैसे किसी ने दिए। विपक्ष के लोगों को भी नौकरी मिलती थी। आज मैं कह सकता हूं मनोहर लाल जी बुलाएं और मैं बताता हूं भाई तीन तीन करोड़ रुपए आए हैं तो इनको इंटेरोगेट करके ये तो पूछना था ये पैसे किसके हैं।
अच्छा, आप ये बताओ JP जी, जब आप चुनावी पॉलिटिक्स में जब से आप आए हैं, आपके साथ की पीढ़ियां बदल गई। कभी भजन लाल के टाइम में आप होते थे, बंसीलाल के टाइम में होते थे, चौटाला का टाइम आपने देखा है, आप ऐसे कैसे ही, और जबकि उनकी तीन तीन पीढ़ी आ गई, क्या आप योगा करते हो, क्या खाते पीते हो, क्या कैसे आपने आपको मेंटेन कर रखा है?
मैं गम खाता हूँ, कम खाता हूँ, आराम से रहता हूँ, इनकी तरह लूटपाट में विश्वास नहीं करता, मेहनत करता हूँ और मैं एक अपनी मेहनत अपना कर्म के ऊपर विश्वास करता हूँ भगवान।
अच्छा, इन सब की पीढ़ियां है ना, चाहे आप किसी के भी जिन परिवारों के नाम लिए, उनके बच्चे भी आपके खिलाफ मतलब बोल रहे हैं, जिनको कभी आपने गोदी में देखा होगा, आप अपनी पीढ़ी से कब किसको उतार रहे हो मैदान में पॉलिटिक्स?
मैंने यही तो कमीरी मैंने इनके बाल गोदी में लिए।
अच्छा,
<laughs> मैं राजनीति में ये काम नहीं करता, मैं स्वाभिमान की राजनीति करता हूँ, मैं गैर तो इंसानियत की।
छोटे छोटे देखा तो होगा आपने इनको,
हाँ देखे थे, आंडे थे, बहुत आंडे थे, दूने तो बटा बिठा दिया सारा सौदा का। देखिए मेरा तो क्लियर कट फैसला है, चुनाव में कौन कब उतरता है ये भगवान के और उसके कर्म के अधिकार क्षेत्र में बात, किस्मत लक जिसको कहते। 87 में मैंने असेंबली लड़ने से मना कर दिया, असेंबली ऑफर हुई और आंधी थी उस वक्त जनता दल की या लोक दल की। 89 में पार्लियामेंट दी और पार्लियामेंट मुझे किसके खिलाफ दी? कद्दावर नेता थे हमारे इलाके के चौधरी वीरेंद्र सिंह। तो चौधरी वीरेंद्र सिंह के खिलाफ लोगों ने मुझे जिताया। मुझे तो उस वक्त भी ये कहा गया, मेरे खिलाफ प्रचार किया गया, बोला यार ये तो सारे डाडी वाले छोरे रखे गुंडे हैं। अरे भाई डाडी रखना गुंडागर्दी गुंडाई है, तो फिर ये जो संत महात्मा महापुरुष हैं, बड़े बड़े लोग डाडी रखते उसमें नहीं। यानी कि जो लोग किसी जयप्रकाश का मुकाबला करने में असमर्थ रहते हैं,
जो फिर आरोप लगा देते हैं।
बस उन पर आरोप मेरे खिलाफ ना तो मुझे चरित्रहीन कह सकते। आज घनखरिया का सामना तो चरित्रहीनता से भरा पड़ा है, पीढ़ी दर पीढ़ी भ्रष्टाचार में सारे डूबे पड़े हैं। जयप्रकाश के ऊपर एक आदमी खुली मेरी आज की सरकार के ऊपर छूट है, मेरे ऊपर जितने भी चीफ मिनिस्टर रहे सबने डीए के केस बनाए, लेकिन जयप्रकाश पाक साफ निकला। सीबीआई का केस ओम प्रकाश चौटाला जी की सरकार ने रिकमेंड किया मेरे खिलाफ, सीबीआई ने भी लिख दिया कि जयप्रकाश के खिलाफ कोई स्कीम नहीं है। आज ये सारे तीनों चारों परिवार धक्के खांदे आंडे। तो भाई मेरे खिलाफ और कोई आरोप नहीं। एक बात कह दें भाई गुंडागर्दी, भाई मैं गुंडागर्दी क्या की करी है? मैंने किसी की बहू बेटी छेड़ी हो, मैंने किसी के जमीन पर कब्जा किया हो, मैंने किसी के साथ ज्यादती की हो। अब नेता लोग बदतमीजी करें सत्ताधारी दल के लोग उसका विरोध करना यार ये आपको गुंडागर्दी है।
आपने तो जो मुख्यमंत्री रहे उनके स्टेज पे
हाँ, फिर आप फिर जाए तो पार्टी उनकी स्टेज, वो काम को नहीं कर रहे थे लोगों का, लोगों के लोगों के इच्छा के अनुसार नहीं चल रहे तो प्रजातंत्र में बताओ विपक्ष में और मरा ना तो आज, आज हालत क्या है? राहुल जी ने यात्रा क्यों शुरू की? बड़ा ड्रामा कर रहे हैं। प्रजातंत्र में जब सत्ताधारी दल पंगु अंधा हो जाए, गूंगा हो जाए, बहरा हो जाए, तो नेता की एक जिम्मेवारी है जनता के बीच में जाए और अपनी आवाज उठाए। तो वो बात मैं हमेशा से कहता हूँ, सरकार ना सुने तो वो लोग के बीच में जाते हैं। उस वक्त हमारा एक आंदोलन था, ऐसे योग आंदोलन।
नहीं, आज भी आप लोगों के बीच में जाने की तैयारी कर रहे हो, उसी की मीटिंग बुलाई है, लेकिन उससे पहले सवाल ये खड़ा होता है JP जी कि इस कुनबे को इकट्ठा कैसे करोगे?
इकट्ठा है।
कांग्रेस के बारे में बस एक ही बात है कि पहले अपने से लड़ लो, बाद में दूसरे से लड़ेंगे।
कुछ नहीं आ रही तो ड्रामा है, सारे इकट्ठे हैं, सारे ने इलेक्शन लड़ना, सबने जीतना है। आज देखो भूपेंद्र सिंह हुड्डा तो सर्वमान्य नेता है, कोई माने ना माने। अब मैं कह दूं भाई हुड्डा साहब को नेता है, हुड्डा साहब चीफ मिनिस्टर बनेंगे, कई भाई कह दें बोले JP नहीं क्यों को है, मैं कुआं पढ़ूं, गांव में जाता हूँ, लोग कहते JP हुड्डा ने बनावांगे, तो जब मैं न्यू कह दूं भाई नहीं बनाएगा वोट मैंने कौन देगा? आज वोट है हुड्डा साहब के नाम की, कांग्रेस की है वोट, कांग्रेस के नेता किसको माने? हुड्डा साहब को। तो सारे मिलकर कर लेंगे, हमारी कोई लड़ाई नहीं है, ओ सब एक है।
कर लोगे, सबको संभाल लोगे,
कांग्रेसी बड़े हुए हैं, इलेक्शन डिक्लेयर होने दो, सारे इकट्ठे पावेंगे।
तो हरियाणा के कद्दावर नेता JAI PRAKASH JP को आपने सुना, हर तरीके से खुलकर बात करते हैं और उन्होंने Green Brigade से लेकर अपनी दाढ़ी रखने तक का सारा राज बताया है। फिलहाल हरियाणा तक पर हमारे साथ जुड़े रहिए, देखते रहिए हरियाणा तक को, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करते रहिए।